हेलो अब्रीवन वेल्कम बैक टू माई चैनल सो आज की वीडियो में बात करेंगे स्सी एम्टी एस एन हवल्दास लेवेस 2023 की तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि आपका एप्लिकेशन फॉर्म फॉर्म होना कब से चालू हुआ था तो 18 जैनवरी 2023 से जो आपका फॉर्म फॉर्म होगे तो अपरेल तक आएगा और अगर फॉर्म फॉर्म की जो संख्या होगी वो कम होगी तो आपका मार्स तक भी जो है एक्सप को मिला कर देखा जाए तो 11,400 जो है तोटल वेकंसी आउट हुए थी ओके एलिजिबिलिटी की बात करें तो कोई भी स्ट्रीम का स्ट्विट्ट जो है इस फॉर्म को फिलप कर सकता है 10 पास होना चाहिए ठीक है तो 10 पास स्ट्विट्ट्ट्स जो है वह अराम से इस फॉर स्ट्वा स्ट्रीम काता तो इस बार जो एक जांब है वह सेशन डू भी सफॉर् continu गैती हां रहे क्वार के तो इस बार जो सेशन टु एंड सेशन और सेशन वन में रखे गा है थी क है एक ही क्यास है ठीक है मतलब एक ही सबसे पहले बात करते हैं सब्सक्राइब का सब्जेक्ट में रहेगा निमेरिकल मैथमेटिकल अबिलिटी मतलब का मैस रहेगा बात करें अगर मैस की तो मैस के 20 कोशन रहेंगे कितने मार्क्स का होगा देखो मैस के 20 कोशन 60 मार्क्स के और रिजनिंग के 20 कोशन 60 मार्कस मतलब क्रूटल जो है का सेशन वन वह एक सो बीस नंबर का होने वाला है जिसमें 40 कोशन रहेंगे टाइम डूरेशन की बात करें तो 45 मिनट जो है आपको मिलेगा तो आपका सेशन वन आप समझ गए होंगे कि आपके मार्किंग डिक फैसे में डिक सम clearly on the अपका marks का यह जो है paper होने वाला है इसमें 50 question रहेंगे 25 general awareness के question रहेंगे 25 English question रहेंगे time जो है आपका duration कितना मिल रहे 45 minutes आपको जो है वो total मिल रहा है तो जो session 2 है उसमें आपका negative marking रहेगा आप 1.0 का थी किया देखे clearly ये doubt clear कर लीजे कि आपका जो session 1 है उसमें negative marking नहीं होने वाली है, session 2 है उसमें negative marking रहेगी 1.0 की, session 1 में 2 subject है, maths and reasoning, session 2 में general awareness and english इसमें भी 2 subject है again, इसमें number of question 40 है, इसमें number of question 50 है, इसमें जो है total जो है आपका paper 120 marks का होगा, इसमें जो आपका total paper है वो 150 marks का होगा, time duration दोनों सेम है 45 minutes, 45 minutes, दोनों ही CBT based examination है, computer based examination जो है, दोनों ही है, okay, moving to the next, अब हम देखेंगे कि MTS हवल, मतलब हवलदार में जो है, आपका physical होगा, तो किस टाइप का होगा, physical में इस बार, जो है, आपकी walking रहेगी, male के लिए 600 meter walk करना है, 15 minute में, female को 1 km walk करना है, 20 minute में, height की बात करें तो male के लिए 157.5 cm चाहिए, और female के लिए 152 चाहिए, chest की बात करें, male में तो 81 cm चाहिए, weight की बात करें, तो females का weight होना चाहिए, 48 kg होना चाहिए, okay, बात करते हैं age की, तो MTS form को fill up करने के लिए, आपकी age 18-25 साल के बीच में होनी चाहिए, हवलदार के post को fill up करने के लिए, जो है, 18-27 साल के बीच में होनी चाहिए, yes, age relaxation है, वो भी सी के लिए 3 साल का age relaxation है, और आपका, जो है, SCST वालों के लिए 5 साल का age relaxation दिया गया है, और भी जो PWD और ex-servicemen वगेरा है, उन लोगों के लिए भी age relaxation है, उसको आप PDF में चेक आउट कर ले, okay, so next we are moving to the most important question, ठीक है वो ये की, जो syllabus है हमारा, उसके अंदर कौन-कौन से chapter जो है, वो आएंगे, students बहुत जादा confusion है इसमें, ठीक है कौन से chapter आ रहा है, कौन से नहीं आ रहा है, तो चलिए उस confusion को भी हम देख लेते हैं, दूर कर लेते हैं, तो देखे, सबसे पहले हम बात करेंगे maths की, तो maths में कौन-कौन से chapter आ रहे हैं, maths में आपका number system आ रहा है, hcf, lcm आ रहा है, compound interest, simple interest आ रहा है, percentage की questions आएंगे, average आएगा, geometry आएगा, time and work की questions रहेंगे, mensuration रहेगा, profit and loss रहेगा, trigonometry रहेगा, ratio of mixture allegations रहेंगे, time, speed and distance रहेगा, data interpretation रहेगा, algebra की questions जो हैं वो रहेंगे, ओके बात reasoning की reasoning में क्या आएगा, आपका number and alphabetical series आएगा reasoning में, coding, recording के questions रहेंगे, non-verbal रहेगा, paper folding and cutting रहेगा, mirror image रहेगा, counting figures रहेंगे, analogy रहेगा, odd one out रहेगा आपका reasoning में, syllogism रहेगा, mathematical calculations भी रहेंगी, ranking के questions रहेंगे, blood relations रहेगा, metric रहेगा, words order according to dictionary रहेगा, ठीक है, तो ये reasoning का था एक बर और आप जो है, chapters को देख लीजे, अगर आपको screenshot लेना हो, so you can take it, okay, moving to next which is general awareness, general awareness में जो है, आपका economics, history, culture, static gk, India and its neighboring countries रहेगा, geography रहेगा, scientific research रहेगा, general politics रहेगा, sports के questions रहेंगे, और Indian constitution के questions रहेंगे, अब जो last बात करेंगे, वो हम बात करेंगे, English language की, तो आपके English में spot error रहेगा, spelling, detecting and misspelled word रहेगा, fill in the blanks रहेगा, items and phrases रहेगा, synonyms, antinums, one word substitution, improvement of sentences and comprehension passage, ये सब जो है, आपके English में रहने वाला है, okay, आप screenshot ले सकते हैं, general awareness and English language के flavors का भी, okay, I hope आपने screenshot ले लियाओ, thank you so much for watching this video, अगर वीडियो helpful लगे, तो वीडियो को लाइक करे कमेंट करें और share करें